दोस्तों नमस्कार। इनकम टैक्स रिटर्न भरते समय आप और मैं यद्यपि सतर्क रहते हैं, फिर भी बहुत से लोगों से इनकम टैक्स रिटर्न भरते समय कई गलतियाँ रह जाती हैं। तो ये गलतियाँ न रहें या ये ऐसी कौन सी गलतियाँ हैं जो आप अपनी रिटर्न भरते समय न करें, उस दृष्टि से मैं आज की वीडियो आपके समक्ष लेकर के आया हूँ, जिसका टाइटल मैंने दिया common mistakes in ITR filing. अगर आप इस वीडियो के थ्रू जाएँगे तो ये वीडियो आपको ऐसी कुछ कॉमन गलतियाँ बताने में सक्षम होगी जो जनरली करदाता करते हैं, और यदि आप सुनिश्चित कर पाएँ कि आपकी रिटर्न में इस प्रकार की कोई गलती नहीं रहे तो फिर आपका रिटर्न भरने का कार्य एक बार में ही पूर्णतः सफल कार्य हो जाएगा। तो आइए आगे लिए चलता हूँ इन गलतियों की ओर, और मुझे उम्मीद है कि आप इन गलतियों को जो मैं यहाँ पर रखने वाला हूँ उनसे सीखेंगे और कोशिश करेंगे कि आपकी रिटर्न में ये गलतियाँ न रहें। सबसे पहली कॉमन मिस्टेक दोस्तों आपके समक्ष रखता हूँ, सेलेक्टिंग करेक्ट ITR फॉर्म के रूप में, कि मेरा पेशेवर अनुभव यदि मैं लेकर के चलूं तो मैंने ये देखा कि बहुत सी बार करदाता ये चुनाव नहीं कर पाते, ये सेलेक्ट नहीं कर पाते कि उन्हें कौन सी ITR भरनी है, कब उन्हें ITR 1 भरनी है, 2 भरनी है, 3 भरनी है अथवा 4 भरनी है। अब जाने कैसे कि मुझे कौन सी ITR भरनी है, तो मैं ये मानता हूँ दोस्तों कि ज़्यादातर सैलरीड पेड पर्सन यदि आप हैं तो ITR 1 या 2 से कवर हो जाएँगे, और यदि आप बिजनेसमैन हैं तो ITR 3 अथवा 4 से कवर होंगे। तो ये एक पहला मोटा क्लासिफिकेशन मैंने आपको दे दिया। अब हम में से बहुत से लोग सोचते यही हैं कि सबसे सरल फॉर्म जो है सहज जिसको बोलते हैं ITR 1 से मेरा काम हो जाए, पर बहुत सी बार आप ITR 2 में कवर्ड होते हैं, और ये एक कॉमन मिस्टेक है कि करदाता जो ITR 2 में कवर्ड होते हैं वो भी ITR 1 भर देते हैं। तो ये गलती ना हो, इसके लिए मेरा ये मानना है कि आप थोड़ा सा ऑनलाइन भी स्टडी कर सकते हैं कि कब ITR 1 भरने के लिए लाइबल हैं, कब ITR 2 भरने के लिए। इसी प्रकार बिजनेसमैन जब प्रिजम्पटिव बेसिस ऑफ टैक्सेशन में जाते हैं तो उन्हें ITR 4 भरना होता है, और जब वो एक्चुअल बेसिस पर प्रॉफिट लॉस रिपोर्ट करते हैं तो उन्हें ITR 3 भरना होता है। तो उन्हें भी थोड़ा बहुत ऑनलाइन स्टडी, और मैं तो इससे भी ज़्यादा अच्छी बात ये कहूँगा कि आपके जो कंसल्टेंट हैं आप उनकी राय अवश्य लें, वो आपको ये डिसाइड करने में हेल्प करेंगे कि ITR 1, 2, 3 या 4 में से आप पर कौन सा फॉर्म एप्लीकेबल है, ताकि ये सुनिश्चित हो कि आप सही फॉर्म में अपनी ITR भरें। अगली कॉमन मिस्टेक दोस्तों आपके समक्ष रखता हूं, please be sure about your residential status. आप कहेंगे अनूप जी रेजिडेंशियल स्टेटस भी इतना महत्वपूर्ण है। बिल्कुल सर, आ, ऐसा मैं क्यों कह रहा हूं कि आपकी स्कोप ऑफ इनकम यानी आपकी कौन सी इनकम इनकम टैक्स लॉ में टैक्स होने वाली है, ये डिपेंड करता है आपके रेजिडेंशियल स्टेटस पर। मैं ये बात जरूर मानूँगा कि इस वीडियो को देखने वाले ज़्यादातर लोग ऑर्डिनरली रेजिडेंट हैं, और ऑर्डिनरली रेजिडेंट होने की वजह से उनकी ग्लोबल इनकम चाहे इंडिया में कमाई हो चाहे इंडिया से बाहर कमाई हो, वो इंडिया में टैक्सेबल होती है। लेकिन कुछ करदाता जो पहले नॉन रेजिडेंट थे और अब नॉन रेजिडेंट से रेजिडेंट की कैटेगरी में आने वाले हैं, वो resident but not ordinary resident category में भी जाते हैं और बहुत से नॉन रेजिडेंट इवन एनआरआई भी असेसीज होते हैं जिन्हें अपनी ITR भरने की आवश्यकता होती है। तो सही स्टेटस डिसाइड करना आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, क्योंकि ये स्टेटस डिसाइड होने से आपका स्कोप ऑफ इनकम डिसाइड होता है, आपका संबंधित फॉर्म भी डिसाइड होता है कि कौन से फॉर्म में आपको ITR भरनी होगी। अब देखिए दोस्तों, मैं आपको सतर्क करना चाहता हूं filling proper personal correspondence details के बारे में भी, कि आप जैसे ही ITR भरना शुरू करेंगे आपको जनरल इंफॉर्मेशन में सबसे पहले फिलिंग करनी पड़ेगी और बहुत सी बार जब आप ऑनलाइन फाइलिंग करते हैं तो ये इंफॉर्मेशन आपको फिल्ड अप मिलती है, जैसे आपका first name, middle name, last name या आपका आधार का डिटेल, आपका डेट ऑफ बर्थ एक्सेट्रा। मेरे लिए जो सबसे महत्वपूर्ण पॉइंट है जो मैं यहाँ पर जोड़ना चाहूंगा वो है दोस्तों, आप क्या मोबाइल नंबर यहाँ पर डाल रहे हैं। चाहे ये ऑटो फिल्ड हो तो भी चेक करें कि आपका मोबाइल नंबर सही आ रहा है। आप कौन सा ईमेल आईडी अपना यहाँ पर इंसर्ट कर रहे हैं, आप कौन सा एड्रेस यहाँ पर अपना इंसर्ट कर रहे हैं। हो सकता है ऑटो फिल्ड ITR के केस में ये डिटेल आपको ऑलरेडी फिल्ड मिले। आपको यदि लगता है कि इस डिटेल में कुछ चेंज है तो आप इनकम टैक्स लॉगिन में अपनी कॉन्टैक्ट डिटेल्स में भी चेंज करें और यहाँ पर ITR फॉर्म भरते समय भी सही डिटेल जो रिलेवेंट वित्त वर्ष के लिए एप्लीकेबल हो, रिटर्न भरते समय जो एप्लीकेबल हो वो भी सुनिश्चित करें। इसके बाद आपको कौन सा ITR फॉर्म भर रहे हैं, टाइमली भर रहे हैं तो 139(1 यूज होगा, बिलेटेड भर रहे हैं तो 139(4 यूज होगा, यदि रिटर्न को रिवाइज कर रहे हैं तो 139(5 आपका particular category of return use होगा। साथ ही साथ दोस्तों, यदि आप एम्प्लॉयड हैं यानी, अ, करदाता के रूप में आप एम्प्लॉय भी हैं तो आप कौन सी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं ये भी आपको सेलेक्ट करना बहुत जरूरी है। जैसे किसी करदाता ने पेंशनर पीएसयू सेलेक्ट किया तो उनके लीव एनकैशमेंट क्लेम करने की सर्टेन लिमिट है, और अगर ये गलती उनसे हो गई जबकि वो गवर्नमेंट एम्प्लॉय थे तो उनके लीव एनकैशमेंट में से कुछ अमाउंट हो सकता है टैक्सेबल हो जाए। तो इस तरीके की बहुत सी गलतियां हमने पास्ट में होती देखी हैं, ये आपको यहाँ पर ध्यान रखना चाहिए। साथ ही दोस्तों, एक बहुत इंपॉर्टेंट बात जो असेसमेंट ईयर 2024-25 से जुड़ी है कि do you wish to exercise the option under 115 BAC subsection 6 opting out of new tax regime, तो आपको येस या नो क्लेम करना है। ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है कि अगर आप ध्यान रखिए असेसमेंट ईयर 24-25 से बाय डिफॉल्ट आप न्यू टैक्स रिजीम में गवर्न्ड है। अगर आप ये कहना चाहते हैं कि नहीं नहीं मेरे को ओल्ड टैक्स रिजीम ज़्यादा बेनिफिशियल है, तो आपको फिर यहाँ पर इस ऑप्शन को येस करके सेलेक्ट करना पड़ेगा, तभी आप ओल्ड टैक्स रिजीम में जाएंगे। नहीं तो आप बाद में हो सकता है सकते में आए कि अरे साहब मुझे तो ओल्ड टैक्स रिजीम ज़्यादा बेनिफिशियल थी, गलती से रिटर्न मैंने न्यू टैक्स रिजीम में फाइल कर दी। ये एक बड़ा इंपॉर्टेंट विषय है असेसमेंट ईयर 24-25 की रिटर्न भरते समय जो आपको ध्यान रखना होगा।
अब दोस्तों एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट आपके सामने रख रहा हूँ, reconcile reporting in ITR with AIS 26 S। Return भरने से पहले अपना एनुअल इंफॉर्मेशन स्टेटमेंट अथवा 26 एएस जरूर देखिए, अथवा की जगह मैं बोलूँगा दोनों को देखिए और ये मिलान करिए कि उनमें जो आइटम ऑफ इनकम रिपोर्टेड हैं या जो ट्रांजैक्शन रिपोर्टेड हैं उनका आपके ITR से जो लेना देना है उसके अनुरूप आप अपनी ITR फाइल करें, उसके अनुरूप आप अपनी ITR फिल करें। यदि ऐसा नहीं होता तो बाद में बहुत सी बार मैंने देखा कि आयकर विभाग करदाताओं को नोटिस भेज रहा होता है कि साहब आपके एआईएस में फला इंटरेस्ट इनकम रिपोर्टेड है, आपका ये particular share market transaction reported है, पर आपने ITR में बताया नहीं, तो आप क्या कहना चाहते हैं। और कई बार इतनी लेट इंटीमेशन आती है कि उस समय तक आपका रिवाइज रिटर्न भरने का समयावधि भी खत्म हो जाता है। तो इट इज बेटर कि आप जैसे ही रिटर्न भरने जा रहे हैं उससे पहले अपनी ITR को एआईएस से और 26 एएस से जरूर मिलान करें कि मैं उसी अनुरूप अपनी रिटर्न भर रहा हूँ जो मेरे ट्रांजैक्शन रिपोर्ट किए गए हैं। हाँ, आप उन ट्रांजैक्शन वैल्यू से ज़्यादा वैल्यू रिपोर्ट कर सकते हैं, पर कम रिपोर्ट करने के केस में आपको नेसेसरी इंटीमेशन आएगी, ऐसा मान के चलें। अगला पॉइंट है दोस्तों मेरी ओर से, बी श्योर अबाउट एग्जम्पशन और deductions being claimed in the ITR. यानी जब आप अपनी इनकम टैक्स रिटर्न भरते हैं तो क्या जो डिडक्शंस, एग्जम्पशंस आप रिटर्न में क्लेम करने जा रहे हैं उनके प्रति आप सुनिश्चित हैं? क्योंकि पिछले दो वर्षों में मैंने ये देखा कि इनकम टैक्स डिपार्टमेंट ने करदाता को इंटीमेशन भेजी कि are you sure about the deductions which you have claimed, because many a cases they are finding that such deductions were not there in form 16 and they have been claimed by the assessee. अब इसके दो उपाय हो सकते हैं। पहली बात तो ये कि आपको ऐसा कोई इंटीमेशन आया और आप सुनिश्चित थे कि हाँ साहब कोई बात नहीं, एम्प्लॉयर ने डिडक्शन नहीं लिए पर I am sure मेरे डिडक्शन है, तो मामला बहुत अच्छा है। लेकिन बहुत सी बार, कई बार किसी लालच में या किसी और वजह से आपने ऐसे डिडक्शन क्लेम कर लिए रिफंड के पर्पजेज से जो वास्तव में आपने कंट्रीब्यूट ही नहीं किए। तो ऐसे विषय में बहुत सतर्क होकर चलिए। मेरा तो कहना है साहब, जो डिडक्शन हमारे हमने कंट्रीब्यूट ही नहीं की और हम क्लेम करना चाह रहे हैं, चाहे आपको कोई व्यक्ति प्रमोट ही कर रहा हो कि साहब कर लो कौन देख रहा है, मेरा कहना है सर ऐसे डिडक्शंस, ऐसे एग्जम्पशन क्लेम करने से जरूर बचिए। एक और गलती रखता हूँ दोस्तों आपके सामने, while claiming TDS credit offer corresponding income in ITR. अब एक सामान्य करदाता ये बात को एकदम से समझता नहीं, लेकिन कई बार ये बात हमने पैदा होते देखी कि फॉर एन एग्जाम्पल मेरी ITR में कुछ इंटरेस्ट इनकम से रिलेटेड टीडीएस था पच्चीस हजार का, ठीक है। अब इसका मतलब मेरी कॉरेस्पॉन्डिंग इनकम थी ढाई लाख रुपए की, अगर दस परसेंट टीडीएस रेट मानूं, पर मैं ITR में पच्चीस हजार की क्रेडिट तो क्लेम कर रहा था, इनकम नहीं ऑफर करी। बाद में इनकम टैक्स डिपार्टमेंट ने इंटीमेशन में मेरे से पूछा कि साहब ये आपने ढाई लाख रुपए की इनकम नहीं बताई अनूप जी, क्या करना है? तो ये कॉमन मिस्टेक मैंने देखी कि हम टीडीएस क्रेडिट तो छब्बीस एस के अनुरूप क्लेम करना चाहते हैं, परंतु संबंधित इनकम को भी हम ऑफर कर रहे हैं, ये भी सुनिश्चित करना जरूरी है। यदि आप बिजनेसमैन के रूप में अपनी रिटर्न भर रहे हैं तो मेरा ये सजेशन है, in case of business income match the relevant GST turnover with ITR figures. अब दो तरीके के केसेस मैंने यहां पर नोट किए दोस्तों कि बहुत से लोग प्रिजम्पटिव टैक्सेशन में अपनी ITR भरते हैं। सपोज किसी ने साठ लाख का टर्नओवर बोला और साठ लाख के टर्नओवर पे से बैंकिंग से ट्रांजैक्शन था, छह परसेंट का इनकम दिखा दिया। अब साठ लाख का टर्नओवर आप ITR में बता रहे हैं और दूसरी ओर आपने जीएसटी रजिस्ट्रेशन ही नहीं ले रखा, ये तो ब्लंडर है। या आपने साठ लाख का टर्नओवर बोला और उधर आपका जीएसटी टर्नओवर पैंसठ लाख का है, तो ये भी गलती है। तो बहुत सी बार दोस्तों इस तरीके के जो मैटर्स हैं वो मैंने देखा कि लोग जीएसटी लेने के लिए लाइबल थे, ये समझे बिना उन्होंने रिटर्न में अपना टर्नओवर ग्रॉस रिसीट बता दी, एक गलती। या रिटर्न में जो जीएसटी टर्नओवर बताया, अगर जीएसटी रजिस्ट्रेशन भी है तो वो जीएसटी की रिटर्न से ही मैच नहीं खा रहा। इस तरह की गलती ना हो, ये भी सुनिश्चित करें यदि आप बिजनेसमैन अथवा प्रोफेशनल करदाता हैं तो। दोस्तों आप और मैं दोनों समझ सकते हैं कि यदि किसी व्यक्ति ने ITR भरते समय रिफंड क्लेम किया है तो वो कितना खुश होता है कि अरे वाह, मैं इनकम टैक्स रिटर्न भरते समय रिफंड लेना चाह रहा हूं। लेकिन उतना ही दुख तब होता है जब रिटर्न प्रोसेस होने के बावजूद रिफंड नहीं आता और वो बार-बार परेशान होते हैं कि साहब मेरा रिफंड कहाँ अटक गया। तो इसका हल ये है कि आप रिटर्न भरते समय इंश्योर करिए that proper bank details are filled up and relevant bank account is duly validated while you are filing the return. तो अगर आपने रिटर्न भरते समय अपनी बैंक डिटेल्स चेक नहीं करी जिस पे आप रिफंड क्लेम करना चाह रहे हैं, रिटर्न के अंदर दोस्तों स्पेसिफिकली बैंक की डिटेल्स देते हैं और पूछता है इनकम टैक्स रिटर्न फॉर्म आप कौन से बैंक खाते में रिफंड लेना चाहते हैं। जिस खाते में आप रिफंड लेना चाहते हैं दोस्तों उसी खाते को आपको ऑनलाइन भी जाके वैलिडेट करना है, ये सुनिश्चित करना है। यदि आप नहीं कर पाएंगे ऐसा तो बाद में रिफंड आपका प्रोसेस होगा परंतु आपके खाते में क्रेडिट नहीं होगा, फिर आप रिफंड री इशू रिक्वेस्ट लगा करके रिफंड को परस्यू करेंगे। सो इट इज बेटर कि एक बार में ही सही शॉट लगाते हैं तो रिफंड भी जल्दी आएगा। दोस्तों बात करता हूं reporting of losses and carry forward thereof कि इनकम टैक्स लॉ ऐसा बोलता है कि अगर आपके पास में कैपिटल गेन हेड में या बिजनेस प्रोफेशन हेड में लॉस है तो आप अपने लॉस को एक रिटर्न टाइमली फाइल करके रिपोर्ट करिए, तभी अनूप जी आपको कैरी फॉरवर्ड का राइट मिलेगा।
कई बार लोग ये सोचते हैं कि अरे मैंने लॉस खा लिया तो खा लिया, अब क्या मेरे को करना है, छोड़ो। लेकिन बाद में उन्हें पछतावा होता है कि अगर वो लॉस रिटर्न में बता देते तो फ्यूचर में किसी पर्टिकुलर इनकम से जो कॉरस्पॉन्डिंग एडजस्टमेंट के लिए अवेलेबल होती उससे वो लॉस एडजस्टमेंट के लिए अवेलेबल होता, परंतु ऐसा नहीं करने की वजह से उन्होंने अपने हाथ कटा लिए। तो ये एक इंपॉर्टेंट व्यवस्था आपको ध्यान रखनी है कि लॉसेज हैं तो उन्हें रिपोर्ट करना ना भूलिए। और यदि आपकी पिछली रिटर्न में कोई लॉसेज थे जो इस साल कैरी फॉरवर्ड होके सेट ऑफ करने थे, तो रिटर्न भरने समय भरते समय देखिए कि क्या पिछली रिटर्न में कोई लॉसेज थे या पिछली रिटर्न्स में कुछ लॉसेज थे जिन्हें कैरी फॉरवर्ड करके सेट ऑफ का राइट बनता है, ताकि बाद में आप इस वजह से परेशान ना हो कि अरे मेरा लॉस का राइट था कैरी फॉरवर्ड का सेट ऑफ का, पर मैं चूक गया। So I hope this will also be useful. एक और कॉमन मिस्टेक दोस्तों आपके समक्ष रखता हूं, ensure filing requisite forms to support your ITR. मैंने ये देखा कि फॉर एन एग्जांपल किसी व्यक्ति को एरियर ऑफ सैलरी मिला, उन्होंने रिटर्न में सेक्शन 89(1 की रिलीफ क्लेम करी, लेकिन उन्हें उदाहरण के लिए फॉर्म 10 ही फाइल करना था ऑनलाइन, वो सेपरेट फाइल होता है रिटर्न भरने से पहले, वो नहीं फाइल किया। इनकम टैक्स डिपार्टमेंट ने रिटर्न प्रोसेस करी और 89 की रिलीफ नहीं दी। इसी प्रकार यदि आप न्यू रिजीम छोड़ करके ओल्ड रिजीम जा रहे हैं तो लॉ कह रहा है जी आपको टेन आई फॉर्म भरना है, अगर आप other than salaried paid person है, आपकी सैलरी इनकम के अलावा दूसरी इनकम है जैसे बिजनेस इनकम है, तो ऐसी परिस्थिति में टेन आई नहीं भरा तो उन्होंने आपकी रिटर्न प्रोसेस कर दी, न्यू रिजीम में ही ओल्ड रिजीम का बेनिफिट नहीं दिया। बहुत सी बार लोग डबल टैक्सेशन रिलीफ क्लेम करना चाहते हैं, लॉ कहता है फॉर्म 67 फाइल करो, पर फॉर्म 67 फाइल ही नहीं किया। तो इस तरीके के फॉर्म भरने की रिक्वायरमेंट को भी आप ध्यान रखें, और यदि आप ये फॉर्म नहीं भरेंगे तो फिर आपकी रिटर्न जो प्रोसेस होगी वो एक तरीके से डिमांड लेकर के आ जाएगी, आपका रिफंड कम करेगी। अब आप कहेंगे Anoop ji double check ITR before filing it, ये भी एक सजेशन आप हमें दोगे क्या? बिल्कुल दोस्तों देना चाहता हूं कि रिटर्न भरने से पहले चाहे आप ऑनलाइन फाइलिंग करें, चाहे अपने टैक्स कंसल्टेंट चार्टर्ड अकाउंटेंट के थ्रू करें, वो आपको एक ड्राफ्ट रिटर्न बना करके देंगे। What is wrong if you can go through that particular draft return or draft computation and understand and ask queries to your consultant कि साहब आपने इस इनकम को ऐसे क्यों दिखाया? इससे आप सुनिश्चित हो पाएंगे कि आपकी रिटर्न में जो रिपोर्टिंग होने जा रही है वो बिल्कुल सही है। सो आई होप ये कदम यदि आप उठाते हैं तो आप बहुत सी गलतियों को ऑटोमेटिकली कंट्रोल कर लेंगे। एक अंतिम गलती दोस्तों और मैं जो समझ पाया, हालांकि गलतियां और भी हो सकती हैं, लेकिन यहां पर अपने इस वीडियो में ये एडिशन करना चाहूंगा, don't forget to e verify your ITR. मैंने कई बार देखा दोस्तों कि रिटर्न हमने भर दी और से फॉर एग्जांपल आधार ओटीपी नहीं आ रहा था या आधार में मेरा मोबाइल नंबर चेंज हो गया था और मैं अपनी रिटर्न को ई वेरीफाई नहीं कर पाया। कुछ समय निकला, 30 दिन का टाइम निकला, उसके बाद इनकम टैक्स डिपार्टमेंट ने रिटर्न इनवैलिड कर दी। अब हमें पता ही नहीं है, साल भर बाद जाकर के खोला तो अरे मेरी वो रिटर्न तो इनवैलिड थी। दोस्तों ये तो ब्लंडर है कि मैंने रिटर्न टाइमली भी भरी पर ई वेरीफाई नहीं कर पाया। ऐसी गलती ना हो, ये भी ध्यान आपको रखना है, ये एक कॉमन मिस्टेक है। आई होप आप इसका भी ध्यान रखेंगे। तो अंत में दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि इस वीडियो के कंटेंट में जो गलतियां मैंने आपके साथ शेयर की, आप उनसे सीख लेकर के ये सुनिश्चित करेंगे कि आपकी इनकम टैक्स रिटर्न में ये गलतियां ना रहें। साथ ही दोस्तों मैं ये भी सजेशन दूंगा कि आप यदि अपने टैक्स कंसल्टेंट, चार्टर्ड अकाउंटेंट के थ्रू रिटर्न भरते हैं तो उनसे भी प्रश्न पूछना ना भूलें। साहब आप मेरी रिटर्न ऐसे क्यों भर रहे हैं, इसमें कंप्यूटेशन ये क्यों दिखाई है, ये इनकम को ऐसे क्यों लिया है। आप समझिए कि मैं एक सीए होने के बावजूद ये चीज़ें प्रमोट कर रहा हूँ। क्यों? क्योंकि इससे आपकी लर्निंग बढ़ेगी, आप और बेहतर तरीके से अपनी इनकम टैक्स रिटर्न को समझ पाएंगे। एक और सजेशन आपको चलते चलते ये भी दूंगा, मान लीजिए आपसे अपनी रिटर्न में कोई गलती हो गई तो इनकम टैक्स लॉ आपको रिवाइज रिटर्न करने की समयावधि भी देता है कि आप अपनी रिटर्न रिवाइज कर पाएं, परंतु उसकी भी एक लिमिट है। For an example assessment year 24-25 के लिए आप मैक्सिमम 31 दिसंबर 2024 तक ही अपनी रिटर्न रिवाइज कर पाएंगे। तो सुनिश्चित करिए कि आप टाइमली रिटर्न भर रहे हैं, ताकि डिपार्टमेंट की कोई इंटीमेशन आ जाए तो आपको रिवाइज करने की जरूरत हो तो आप टाइमली रिवाइज भी कर पाए। सो आई होप ये जो सजेशंस मैंने यहां पर रखे हैं ये आपके लिए यूजफुल रहेंगे। एक और बात यहाँ फिर जोड़ना चाहता हूं, मैं ये भी देखता हूं दोस्तों बहुत से लोग ऑनलाइन पोर्टल्स के थ्रू भी रिटर्न भरते हैं। मैं किसी के भी विरुद्ध नहीं हूं, परंतु ये जरूर कहना चाहूंगा दोस्तों कि आप ऑनलाइन पोर्टल के थ्रू जब रिटर्न भरते हैं, यानी मैं इनकम टैक्स पोर्टल के थ्रू नहीं कह रहा, आप किसी पर्टिकुलर वेबसाइट के थ्रू जब अपनी रिटर्न भरते हैं तो आप उस रिटर्न को भरने के लिए जब डेटा देते हैं तो कई बार सैलरीड पेड केसेस में सिंपल फॉर्म 16 दिया और जो ट्रांजैक्शन वहां पर दिख रहे हैं वो उन्होंने इंक्लूड किए और आपकी रिटर्न भर दी। लेकिन दोस्तों मेरा फिर कहना है कि किसी कंसल्टेंट के साथ बैठ करके आप डिस्कस करिए वन टू वन बेसिस पर कि मेरे कौन से ट्रांजैक्शन कवर्ड हैं, कौन से कवर्ड नहीं है, किस पर क्या टैक्स कॉन्सिक्वेंसेज होते हैं, ताकि आपकी रिटर्न जो फाइल हो वो कंप्लीट सेंस में return file. So I hope मेरा ये सजेशन भी आपके लिए महत्वपूर्ण एवं काम का रहेगा। Thank you very much for being with me. Wishing you all the best. जय हिंद।